मध्य परदेश के जबलपूर में एक आम के बगीचे की सुरक्षा के लिए तीन गाड़ और नो कुत्ते लगे हैं दोस्तों यहां पर एक खास किसम का आम है और उस आम की सुरक्षा के लिए तनी तकड़ी सुरक्षा व्रवस्ता की गई है तरसल यह आम मूलत जापान में पह हुच जाता है इसलिए इसकी सुरक्षा का इंजाम भी खास किये गए हैं इन आमों की रखवाले के लिए कुत्ते और गार्द 24 घंटे बगीचे में तैनात रहते हैं ताकि कोई आम तोड़ कर ना ले जाई बगीचे के मालिक संकल्प कहते हैं कि इस जापान याम का नाम टा से आम की चोरी होने लगी थी इसलिए उन्होंने इस आम की सुरक्षा के लिए खास इंतजाम की हैं और इसकी सुरक्षा पर काफी पैसा भी खर्च किया है दोस्तों जब यह आम पूरा पक जाता है तो यह हलका लाल और पेला हो जाता है जो बहुत ही खूब सुरत लगता है और इसका वजन 900 ग्राम तक पहुँचाता है साथ ही इस आम में रेसे नहीं पाय जाते और इसे खाने का स्वाद ही कुछ अलग है ये बहुत मिठा होता है आम की ये परजाती जापान में संरख्सित वातावरण में हुआ जाती है लेकिन संकल्प सिंग पर हार कहते हैं कि उन्होंने इस आम की परजाती को अपने पंजर बड़ी जमीन पर लगा दिया और खुला आसमान पाकर यह बहुत अच्छे तरह से यहां पर उगा संकल्प कहते हैं कि सुरुआत में चार एकड के बगेचे में उन्होंने आम की कुछ पेड़ लगाए थे अब उनके बगेचे में चोदा हाइब्रिड और छे विदेसी किस्म के आम है वहीं जापानी मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इस आम को दुनिया का सब से महंगा आम समझा जाता है पिछले साल अंतराष्टिय बाजार में इसकी किमा धाई लाक रूपे परतिकिलो थी भारत में इस आम की खेती कई और नहीं की जाती संकल्प सिंग परियार ने अपने चार एकड़के बगीचे में जोदा अलगलग किस्म के आम लगाई है उन्होंने तमागो आम की बावन पीड लगाई है इस आम की खेती करने वाले संकल परियार का कहना है कि जापान में जहां इस आम को पोली हाउस के अंदर सुरक्सित वातावर्ण में उगया जाता है वही मैंने इस आम की बगीची में लगा रखा है और इस आम को जबलपूर का वातावर्ण ऐसा भाया की हाँ पर वो खूब अच्छी तरह से फला फुला लेकिन अब आम की सुरक्सा करना उनके लिए काफी चुनोती पूर्ण हो रहा है सबस्क्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें